जी नमस्कार आप पंजाब के स्री टीबी देख रहे हैं उन्हा से आपका बहुत-बहुत स्वागत मैं सुरेंदर शर्मा आज इस मौनसून की बरसाद की पहली बारिश हुई है और पहली का तेज बारिश ने जहाँ एक तरफ ही यह देखिए स्वान अदी के जल स्तर में काफी बृत्गी की है अभी भी रिम जिम बारिश पर जारी है और से पहले उन्हा सहित असपास के सभी गौव में काफी नुकसान की खबरें लगातार मिल रही हैं, ऊना से लगातार खबरें, खबरें, नुकसान की मिल रही है, और कई घर हैं स्कूल हैं जो पानी से पूरी तरह से भर चुके हैं क्योंकि आज संडे है ऐसे में बच्चे तो नहीं स्कूल आएंगे लेकिन काफी स्कूल है सिक्षन संस्थान है जहां पे पानी भरा है डी सी आउफिस के पास पर्टिकॉल पूरा एरिया है जो जलमगन जलस्तर में बृद्धी हुई है तो उना में लगतार जो बारिश जारी है और इस पहली बारिश ने जो काफी नुकसान किया है इसकी लगतार खबरे आ रही है और ये देखिए ये स्वान नदी है जहां पर आपको बता रहे हैं किस तरीके से जलस्तर में जो बृद्धी है वो हुई है अभी भी लगतार बारिश जारी है और यह देखिए किस तरीके से जो पानी है वो बड़ा है अभी बताये जा रहा है कि उपरी के शेत्रों में बारिश हुई है ऐसे मैं यह और जल स्तर जो है बड़ेगा और उससे काफी जो भी दिखते हो सकती है यह लोग भी काफी यहां पर पहुंचना शुरू हुए हैं जो जल स्तरको देखने के लिए यहां पर पहुंच रहे हैं और दूसरी तर बात करें तो उना जिला की के परशिद धार्मिक स्थल शक्तिपीर चिंदपुनि में ब्यवस्थाइं पूरी तरह से के चर्मरा गई हैं खराब हो गई हैं लागों की संक्या में शर्धालू पहुंचे हैं उनके कहीं भी आश्रे स्थल नहीं हैं उनके लिए बारिश में दर्शन कर रहे है और लाइनों में लगे हैं हालात बहाँ पे खराब हो गई हैं लगातार परशाशन से गुहार लगा रहे हैं ताकि बहाँ पे कोई मदद पहुंचाई जा सके लेकिन बारिश के बीच चिंदपुनि में जो स्थितियां हैं वो खराब हो रही हैं शर्धालूं को इस बारिश में आश्रे देने के लिए जो स्थल हैं वो भी प्रियापत नहीं है और बारिश के बीच में ही लोग लाइनों में लगे हुए हैं क्योंकि देरात्री ये बारिश शुरू हुई थी और उससे लगातार स्थिती जो है वो खराब हुई है लंगर लगे हैं काफी सस्थाओं ने लंगर भी लगाए हैं परन्तु वहां भी जो पानी पानी हो चुका है और सडकों पे चलना भी मुश्कल हो गया तो चिला भर में काफी नुकसान की जो खबरें हैं वो आ रहे ही हैं ये देखिए उना जिला की स्वानदी रेत की नदी जहां पे अब पानी जो है वो भरने लगा है स्वानदी और ये देखिए किस तरीके से पानी जो है वो बनना शुरू हुआ है कुछ किशेत्रों में बारिश भी जारी है और जिस तरीके से उपरी किशेत्रों से पानी आ रहा है तो इससे काफी दिखते भी हो सकती है कि अगर बात करें इस मौनसून की तो एक तरीके से सूखा था पूरा का पूरा जुलाई सूखे में चला गया ड्राई चला गया फसलें खराब हो गई और बारिश एक दो दिन कभी एक जगा कभी दूसरी जगा रिम जिम बारिश हुई लेकिन प्रयापत बारिश ना होने के चलते जो किसान थे वो परेशान थे लेकिन आज की बारिश ने सब जल मगन कर दिया है काफी नुपसान की लगातार खबरें आ रहे ही हैं और सड़क स्कूलों में पाणी चला गया है और अभी पिर से तेज बारिस शुरू हों चुकी है लाइट गुल हो चुकी है लाइट अ जो नहीं और उना में जो स्तितिय हैं वो पहली बारिसें ख्राब होने लगी है सबसे बड़ी दिक्कत धार्मिक स्थाल चिंदपुर्णी में हैं जहां मेले चले हुए हैं लाखों की संक्या में शर्धालू पंजाब से चिंदपुर्णी पहुंचे हैं और इसी बीच बहां पे कोई भी जो कारगर बेवस्था नहीं है कल भी हमने दिखाया था लंबा जाम लगा था ट्रैफिक जाम दस किल सब्सक्राइब है जिए 800 से जादा के जो सुरक्षा बाल मांगे गए थे पौने 400 की तादाद वहां पे मिली है और उससे ना तो सुरक्षा है और सबसे बड़ी यात्रियों को सुग्ध्याओं की है क्योंकि चिंदपुर्णी का जो मंदर है वो प्रदेश में सबसे धिक च जाना है बाबजुद इसके शर्धालूओं के लिए जो सुग्धा है वो नगन्या है चिंदपुर्णी मंदर में 30 35000 की जो एक तरीके से किशमता है बहां पे शर्धालूओं के लिए कैपैस्टी है लेकिन दो लाग से दिक शर्धालू पहुंचे हैं और मेले के दृष्ट में यह स्थिती है वो और खराब हो सकती है तो आप आप बने रहें रहें कि पलंव की अपडेट यहां से आपको ना देते रहें औरर कहां कहां क्या क्या स्थिती है इसको लेकर भी आपको रखराएंगे कल भी आपको पूरी जानकारी चिंदपुन्नी से दी गई थी किस तरीके से शुधालूं को दिखते आ रहे ही है और फिर से बता दे कि उना में भारी बार से हर तरफ जल में जल पर ले जल मगन हुआ है स्कूलों में घरों में और कुछ दुकानों में पानी चला गया है जो ये पानी आगे बढ़ेगा उससे कुछ दिखते और होंगी बने रहे हैं आप पंजाब के स्री टीवी के साथ उना से मैं सुरेंदर शर्मा